आप लोग मुझे सिर्फ एक बात बताओ कि जब आपकी हड्डी की कोई प्रॉब्लम होती है तब आप लोग जाते हो किसी ऑर्थो डॉक्टर के पास, राइट? जब आपकी दिल की कोई प्रॉब्लम होती है तब आप जाते हो लव गुरु के पास? <laughs> नहीं, राइट? हार्ट स्पेशलिस्ट के पास। और जब आपके कोई दिमाग में लोचा हो जाता है तब आप जाते हो किसी न्यूरोलॉजिस्ट के पास या फिर किसी साइकेट्रिस्ट के पास, राइट? पर क्या आप लोग कभी ये देखते हो कि वो मेल है या फीमेल है? नहीं ना। पर हम लड़कियां, हम विमेन जो 21st century में जी रही है, जो खुद को फेमिनिस्ट भी समटाइम्स कहती है,
अच्छा,
वो जब भी किसी गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना होता है तब हमेशा फीमेल डॉक्टर्स को ही प्रेफरेंस देती है। I know this is very unfortunate, पर ये मैं ऑन कैमरा एक्सेप्ट करती हूँ। ये बहुत बड़ा टैबू है और इसको दूर करना ज़रूरी है। और फिर क्या, ऐसे ही टैबू को लेकर एक और बार मैदान में आ चुके आयुष्मान खुराना भी RR। Yes, अनुभूति कश्यप द्वारा डायरेक्ट की गई डॉक्टर जी इस मूवी को लेकर।
कोशिश करते रहिए, अच्छा जरूर होगा।
इस पूरी मूवी में मेडिकल टर्म्स हालांकि कुछ ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किए गए हैं, तो ये एक मुझे लगता है कि एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है हम जैसे नॉन मेडिकल लोगों के लिए भी कि कुछ ज़्यादा भारी भरकम मेडिकल टर्म्स ना इस्तेमाल करने की वजह से काफ़ी ईजिली आप इस मूवी को एंजॉय कर सकते हैं। तो बात करते हैं इस मूवी के प्लॉट के बारे में। और उदय गुप्ता का रोल प्ले किया गया है आयुष्मान के द्वारा और इनको कुछ कारणवश लेना पड़ता है गायनोकोलॉजी। I know इनकी बिल्कुल भी इच्छा नहीं होती है, जैसे हमने ट्रेलर में ऑलरेडी देखा है।
गायनी ले लो, मैं ऑर्थो ले लेता हूँ।
तुम गायनी लो या ऑर्थो लो, मेरे पीछे क्यों पड़े हो यार?
यार तुम गायनी ले लो ना यार।
क्यों?
जो चीज मेरे पास है ही नहीं उसका इलाज मैं क्या करूंगा?
और तब वहां पे जाने के बाद दिल और दिमाग की जो फाइट चल रही है ना उनके पूरी जिंदगी में, बस उनके बीच वो कहीं ना कहीं पे फंस जाते हैं। फिर क्या, सीनियर्स द्वारा की गई रैगिंग, हालांकि ये गलत है पर बहुत ही अच्छे तरीके से की गई रैगिंग, और बीच में प्यार, ब्रेकअप, इन सभी झमेलों में उनको ये पता चलता है कि उनको उनकी सबसे सीनियर डॉक्टर, डॉक्टर नंदिनी, जिनका रोल प्ले किया गया है शेफाली शाह के द्वारा, उनके अंडर ट्रेनिंग करने का मौका मिलता है। Oh my goodness, and this is the only point जहां पर ये जो कड़ी है ना, ये दोनों ने जब शेफाली शाह और आयुष्मान खुराना ने जब जब स्क्रीन शेयर की है तब तब ये मूवी बिल्कुल भी पैसे बर्बाद न करने वाली मूवी है, ये आपको महसूस होगा।
फीमेल डॉक्टर प्रेफर करते हैं। पेशेंट्स ऐसा नहीं सोचते यार।
मतलब इस मूवी को ये स्ट्रॉन्ग बना रहे। अब इसके अलावा जो है डॉक्टर रकुलप्रीत सिंह ने रोल प्ले किया है डॉक्टर फातिमा का, बाकी की मूवीज की तरह बिल्कुल जितना उनको दिया गया उन्होंने रोल उन्होंने उतना I think justify किया है, ज़्यादा कुछ उनको बिल्कुल भी हम नाम नहीं रखेंगे। इसके अलावा इस मूवी में शिबा चड्ढा जी ने आयुष्मान जी
मैं गायनी नहीं ले रहा हूँ,
शुक्र करो तुम्हें टट्टी पेशाब नहीं मिला।
के मम्मी जी का रोल प्ले किया है। बिल्कुल बाकी के इसके पहले जितने भी कुछ मूवीज आए हैं उसमें भी उन्होंने आयुष्मान के मम्मी जी का ही रोल प्ले किया है।
पैथोलॉजी बोलते हैं उसे।
हमारी सेल्फी खींच दो जरा।
Facebook पे डालोगी?
और टिंडर पे भी।
हाय,
अब इस मूवी में नया क्या है कास्टिंग में, तो चड्डी, ये वाली नहीं, रुको, चड्डी ये एक बहुत ही फ्रेश कॉन्सेप्ट है और हमारी जनरेशन के लिए ये बहुत ज़रूरी था इंट्रोड्यूस करना। ये क्यों मैं बोल रही हूँ, ये मूवी देखने के बाद आपको पता चलेगा। इसका कैरेक्टर प्ले किया है Shovon Jaman की तरफ से और ये बंदा पहली बार मैंने इसको मूवी में देखा है। इसके पहले मुझे इस एक्टर के बारे में कुछ भी पता नहीं था, बट ट्रस्ट मी, जब जब कॉमेडी सिर्फ इस बंदे के इर्द गिर्द घूम रही ना, तब तब ही आपको हंसी आएगी।
यार मेल टच क्या होता है बे?
हालांकि बाकी के कॉमिक मोमेंट्स थोड़े से वीक लगे
तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, मोहल्ले वालों को पता चलेगा तो क्या सोचेंगे?
तो मोहल्ले वालों को पता चलेगा कि तुम लड़कियों के गुप्तांग देखते हो तो फिर क्या सोचेंगे?
scripting wise I am saying, but overall yeah I think उन्होंने बहुत ही बेहतरीन रोल प्ले किया है। आप सभी लोगों को उनका कैरेक्टर बहुत पसंद आएगा। अब आयुष्मान के बारे में वापस एक बार बात कर लेते हैं। आयुष्मान के नज़रिए से, मतलब उनके चश्मे से हमें ये पता चलेगा कि मेल गायनेकोलॉजिस्ट के रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो प्रॉब्लम्स आते हैं वो किस प्रकार के होते हैं, और उसी के साथ साथ एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जब भी ग्रामीण विभाग से जब जब कोई पेशेंट्स आ रहे हैं और क्या कुछ वहाँ पे सीन्स चल रहे हैं, क्या कुछ वहाँ पे सिचुएशंस होती है, एक डॉक्टर के ऊपर ऑपरेशन थिएटर में रहने के बाद क्या प्रेशर होता है, ये सारी चीज़ें हमें एक्सप्लोर करने को मिलेगी। अब इन सभी चीज़ों के बाद अमित त्रिवेदी जी ने जो म्यूज़िक दिया है वो ओके ओके मुझे लगा, कुछ ज़्यादा एक भी गाना मुझे अभी तक मेरे दिमाग में फिट नहीं है या फिर मुझे याद भी नहीं है, तो I think music was also okay okay. अब बात करते हैं इस मूवी के वीक पॉइंट्स के बारे में जो मुझे नहीं पसंद आई। सबसे पहला पॉइंट, अनुभूति कश्यप जी के पास एक मौका था जहां पर आप हमें मेडिकल टर्म्स और मेडिकल चीज़ें और ज़्यादा अच्छे तरीके से दिखा सकते थे, क्योंकि कुछ ज़्यादा कुछ दिखाया ही नहीं गया है मेडिकल कॉलेज के कैंपस के बारे में, उनके सब्जेक्ट्स के बारे में। जब एक औरत 9 महीने के लिए प्रेग्नेंट होती है तो उसके वो पूरे जर्नी के बारे में, जब उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है, फिर वहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें आप हमें एक्सप्लोर करवा सकते थे, पर वो नहीं हुई है। I don't know क्यों। इस मूवी को बहुत ही जल्दबाजी में काटा गया है। लिटरली ये मूवी सिर्फ 2 घंटे की है और पहला फर्स्ट हाफ होते आपको लगेगा सीरियसली, लाइक मैं जस्ट अभी आया था और अभी जस्ट मूवी शुरू हुई और अभी अभी ख़त्म भी हो, मतलब इंटरवल भी हो रहा है, तो ये इतना फास्ट हो रहा है। और ये इस मूवी का सेकंड वीक पॉइंट है कि ये मूवी बहुत ही शॉर्ट है और सारी चीज़ें बहुत अधूरी अधूरी आपको महसूस होगी। इनफैक्ट जब ये मूवी ख़त्म करके आप बाहर आ रहे हो तो बहुत बड़ी डिसअपॉइंटमेंट हाथ में लगेगी, क्योंकि जब फर्स्ट हाफ कट हो रहा है उसके बाद आपको लगेगा कि ओके शायद अब जो पहले हमें अधूरी अधूरी चीज़ें लगी वो आगे जाके पूरी हो सकती है या फिर होगी, उसका वेट करते हो पर वो होती ही नहीं है।
जनता माफ नहीं करेगी।
बहुत जल्दबाजी में क्लाइमैक्स दिखाने की कोशिश और जल्दबाजी में एडिटिंग करने का नतीजा ये है कि ये मूवी इतनी भी ख़ास नहीं है जिसके लिए आप अपने जेब से 150 से 200 रुपये खर्च करके मूवी थिएटर जाओ। मैं रेकमेंड करूँगी कि आप घर पे बैठ के OTT पे आने का इंतज़ार करो और अपने फैमिली के साथ बिल्कुल भी मत देखना। <laughs> ये था मेरा रिव्यू आयुष्मान खुराना के डॉक्टर जी के बारे में। I would love to give 2.5 stars out of 5। और बाकी आपको ये मूवी कैसी लगी अगर आपने देखी होगी तो, और अगर नहीं देखी है तो भी आपको ये रिव्यू का वीडियो कैसा लगा वो आप मुझे बता सकते हैं। Till then don't forget to like, share and subscribe to City Lights. ऐसे और भी बहुत सारे मूवी रिव्यूज़ के वीडियो आते रहेंगे। Till then peace out.